Bar council of India all India bar examination 16 जो 31 अक्टूबर 2021 को अभी संपन्न हुआ है, उसका सेट कोड बी, इसका आंसर की के लिए ये वीडियो पूरा देखें। इसमें पहला क्वेश्चन है, सरकारी एजेंसियों के खिलाफ प्राइमरी एस्टेपल का फैसला कहाँ किया गया? इसमें सी सही है, पुराणी सभी मिल्स बनाम केरल राज्य। क्वेश्चन नंबर दो, अनुबंध की निराशा भारत अनुबंध अधिनियम की किस धारा द्वारा प्रदान की जाती है? इसमें सही है डी, सेक्शन 56। तीसरा क्वेश्चन है, कर्मचारी मुआवजा अधिनियम 1923 की अनुसूची सेकंड किससे संबंधित है? तो इसमें सही है बी, कर्मचारी की यह परिभाषा में शामिल व्यक्तियों की सूची से। क्वेश्चन नंबर फोर, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 के तहत निवास की स्वतंत्रता निम्नलिखित में से किस दफा में उपलब्ध है? तो इसमें सही उत्तर है A, clause one E. Question number five, साक्ष्य अधिनियम की किस धारा के तहत प्रवेश को परिभाषित किया गया है? पांचवें में क्वेश्चन आंसर सही है ए, सेवनटीन, सत्रह। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने यह माना है कि जांच अधिकारी को जांच के रिकॉर्ड को संदर्भित करने की अनुमति दी जानी चाहिए? क्वेश्चन नंबर छह का सही उत्तर है ए, कर्नाटक राज्य बनाम यारप्पा रेड्डी। क्वेश्चन नंबर सात, सीपीसी द्वारा किस अधिनियम सॉरी किस अवधि के भीतर विशिष्ट अचल संपत्ति की वसूली प्राप्त की जा सकती है? सातवें का सही उत्तर है B, within six month. Question number आठ, एल ए आर आर अधिनियम के अधीन पुनर्सुधार और पुनर्वास के लिए कमिश्नर की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही उत्तर है डी, स्टेट गवर्नमेंट, राज्य सरकार। क्वेश्चन नंबर नौ, रेल कर्मचारियों को रेल प्रशासन द्वारा दुर्घटना से चोट लगने पर मुआवजे का भुगतान किसके द्वारा नियंत्रित होता है? क्वेश्चन नंबर नौ का सही उत्तर है ए, कर्मचारी मुआवजा अधिनियम 1923। क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस है, कर्मचारी मुआवजा अधिनियम 1923 के तहत देय मुआवजे की न्यूनतम राशि दुर्घटना के कारण रेलवे कर्मचारी की अस्थायी विकलांगता के मामले में डैश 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 रुपए है। इसका सही उत्तर है डी, एक लाख बीस हजार। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एक ऐसे अपराधी को शरण देना जो हिरासत से भाग गया हो या जिसकी गिरफ्तारी का आदेश दिया गया हो, जिसका अपराध मृत्युदंड तय हो, उसे किस धारा के तहत निपटाया जाता है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही उत्तर है बी, सेक्शन 216 आईपीसी। क्वेश्चन नंबर बारह, सूत्र वाक्य एक्टस नोट फेसिट रियूम निसि मेस सिट रिया का अर्थ है। बारह का सही उत्तर है ए, दोषी मन के बिना कोई अपराध नहीं हो सकता। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, भारतीय अनुबंध अधिनियम 1872 की धारा तिहत्तर द्वारा निर्धारित कानून निम्नलिखित में से किस किस केस से संबंधित है? तेरह का सही उत्तर है सी, हेडली बनाम बैक्सेल्ट। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मध्यस्थता का संदर्भ मध्यस्थता और सुलह अधिनियम 1996 की किस धारा से लिया गया है? चौदह का सही उत्तर है B, section eight. Question number पंद्रह, मुख्य उत्तरवर्ती आचरण के तहत निम्नलिखित में से किस प्रकार का आचरण भौतिक होगा? तो पंद्रह का सही उत्तर है डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सोलह, सीपीसी की धारा दस के प्रावधान है। इसमें सही उत्तर है बी, मैंडेटरी, अनिवार्य। क्वेश्चन नंबर सत्रह, कंस्ट्रक्टिव रिस जुडिकेटा निम्नलिखित में से किसमें निहित है? तो सत्रह का आंसर सही है ए, धारा ग्यारह की स्पष्टीकरण थर्ड। क्वेश्चन नंबर अठारह, दिल्ली उच्च न्यायालय के प्रसिद्ध उद्घोषणा जो भारतीय दंड संहिता की धारा 377 की संवैधानिकता वैधता से संबंधित है, उच्चतम न्यायालय पलट दिया गया किसमें? तो अठारह का सही उत्तर है सुरेश कौशल बनाम नाज फाउंडेशन। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, एक मध्यस्थता कार्यवाही है। तो उन्नीस का सही उत्तर है बी, क्वैसी जुडिशियल प्रोसीडिंग, अर्धन्यायिक कार्यवाही। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, तदर्थ मध्यस्थता क्या है? इसका सही उत्तर है डी, A B C. Question number 21, निम्नलिखित में से सिविल प्रक्रिया की कौन सी धारा मध्य लाभ को परिभाषित करती है? इसका उत्तर सही है डी, सेक्शन 2 क्लास 12। अब 22 में आते हैं, एक वकील विधि के नियम को सुनिश्चित करने तथा सार्वजनिक न्याय प्रणाली अपनी पूरी क्षमता से कार्य करे के दायित्व के अंतर्गत बाधित है। एक पेशेवर नैतिकता के सिद्धांत का एक वकील द्वारा उल्लंघन किया जाना दुर्भाग्यपूर्ण एवं अस्वीकार्य है। यहाँ तक कि एक मामूली उल्लंघन कदाचार को भी नजरअंदाज करना लोक प्रणाली के मुख्य मूल आधार के विरुद्ध है, यह कहा गया है। क्वेश्चन नंबर 22 का सही उत्तर है बी, ओपी शर्मा बनाम पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय 2011। क्वेश्चन नंबर 23, कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 8 में निम्नलिखित में संबंधित प्रावधान दिए गए हैं। 23 का सही उत्तर है बी, दानशील उद्देश्यों इत्यादि सहित कंपनियों का गठन। क्वेश्चन नंबर 24, पंजीकृत कार्यालय का सत्यापन समावेश की अवधि के अंतर्गत रजिस्ट्रार को प्रस्तुत किया जाएगा। 24 का सही उत्तर है ए, 30 दिनों। 25, साइबर कानून संबंधित है। 25 का सही उत्तर डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 26, स्वास्थ्य और शिक्षा उपकर लागू होता है। 26 का सही उत्तर ए, ऑल एसेट, सभी निर्धारित पर। क्वेश्चन नंबर 27, संविदात्मक दायित्व बनता है जहां पर। 27 का सही उत्तर है ए, जहां सिर्फ प्रस्ताव और स्वीकृति है। क्वेश्चन नंबर 28, हिंदू दत्तक ग्रहण और भरण पोषण अधिनियम 1956 की निम्नलिखित में से कौन सी धारा रख रखाव की राशि से संबंधित है? 28 का सही उत्तर है सी, सेक्शन 23। क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित में से किस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम जीवन के अधिकार को स्वास्थ्य के अधिकार और अन्य स्वास्थ्यकर स्थितियों के विस्तार के संबंध में प्रश्न पर गौर करने का प्रयास किया? 29 का सही उत्तर है A, rural litigation and entitlement centre बनाम उत्तर प्रदेश राज्य।
क्वेश्चन नंबर तीस, बेसल कन्वेंशन निम्नलिखित में से एक से संबंधित है। तीस का सही उत्तर है डी, खतरनाक कचरे और उनके निपटान की सीमा पार आवाजाही का नियंत्रण। क्वेश्चन नंबर इकतीस, साइबर अपराध की प्रकृति है। इकतीस का सही उत्तर है बी, अस्पष्ट। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, विवाह अधिनियम 1955 उस याचिका की जिसमें वैवाहिक अधिकारों की बहाली का ऐसा फरमान दिया कि तलाक के फरमान के लिए अदालत में आवेदन देने के लिए पारित किया गया है कि फरमान के पारित होने के बाद एक साल या इससे अधिक के समय के लिए विवाह के पक्षों के बीच वैवाहिक अधिकारों की कोई बहाली नहीं हुई है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस का सही उत्तर है सी, किसी भी पक्ष को अनुमति देता है उसके लिए। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, बाल विवाह निषेध अधिनियम तो 2006 के तहत किया गया अपराध है। तैंतीस का सही उत्तर है सी, संज्ञेय और गैर जमानती। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, कठोर दायित्व का नियम किस निर्णय पर आधारित है? चौंतीस का सही उत्तर है सी, रायलैंड्स बनाम फ्लेचर। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, अंतिम अवसर का सिद्धांत किसमें निर्धारित किया गया है? पैंतीस का सही उत्तर है ए, डेविस बनाम मान। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, निम्नलिखित में से यह किस वाद में अवधारित किया गया था कि हिंदू दत्तक एवं भरण पोषण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन धारा की पच्चीस के अंतर्गत प्रदत्त अधिकार किसी विपरीत संविदा की जगह ले लेंगे। तथ्य यह है कि डिक्री की तिथि से कोई अंतर नहीं पड़ेगा। छत्तीस का सही उत्तर है सी से सी, अम्मल बनाम थाऊ अम्मल। थर्टी सेवन क्वेश्चन नंबर, कोई भी निजी व्यक्ति किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकता है जो। सैंतीस का उत्तर सही है बी, उसकी उपस्थिति में गैर जमानती अपराध और संज्ञेय अपराध करता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, गिरफ्तारी का वारंट कब तक लागू रहता है? थर्टी एट का सही उत्तर है डी, निष्पादित निष्पादित या रद्द होने तक। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, आयकर अधिनियम की धारा थर्टी टू के अंतर्गत अतिरिक्त मूल्यह्रास की दर होगी। इसका सही उत्तर है बी, ट्वेंटी परसेंट।
क्वेश्चन नंबर चालीस, बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा द्वारा अपनाया गया उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा तैयार किया गया? सही उत्तर ए, जवाहरलाल नेहरू। 41 संपत्ति के अधिकार को किसके कार्यकाल के दौरान मौलिक अधिकारों की सूची से रद्द किया गया था? 41 का सही उत्तर है D, Morarji Desai. Question number 42, जब आरोपी कहता है मैं उस हिस्से को पेश करूंगा जो मैंने ऐसा और ऐसे लूट से प्राप्त किया था, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 25 के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा स्वीकार्य नहीं है? 42 का सही उत्तर है A, first, second and third. 43 विशिष्ट राहत अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ के अधीन मुकदमे की शीघ्र निस्तारण के लिए सीमा की अवधि कितनी है? 43 का सही उत्तर है सी, बारह मंथ, बारह महीना। 44 एक मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट कैद की सजा दे सकता है। 44 का सही उत्तर है ए, सात साल से अधिक नहीं। 44 सॉरी 45 प्रक्रियात्मक अधिकारातीत से क्या तात्पर्य है? 45 का सही उत्तर है D, A B. 46 record के सामने कानून की स्पष्ट त्रुटि का आधार किस रिट से जुड़ा है? डी, सर्टियोररी। 47 सिविल प्रक्रिया संहिता के तहत गलत मिलान का पता लगाएं। सी, सेक्शन 9 न्यायालयों का आर्थिक क्षेत्राधिकार। 48 सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 के तहत विदेशी न्यायालय का अर्थ है। 48 का सही उत्तर है बी, भारत के बाहर स्थित एक न्यायालय और भारत सरकार के अधिकार अंतर्गत स्थापित नहीं है। 49 जनहित याचिकाओं की प्रक्रिया के दुरुपयोग का अर्थ है। 49 का डी सही है, ऑल ऑफ the above, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 50 भारतीय दंड संहिता की धारा तिरपन के अनुसार चोट शब्द किसी भी व्यक्ति को अविधिक रूप से हुई किसी भी तरह की हानि को दर्शाता है। उपरोक्त सभी डी।
क्वेश्चन नंबर 51, निम्नलिखित में से कौन सा मामला आपराधिक प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 465 के तहत किया जा सकता है? 51 का आंसर है बी, एक मामले के लिए गए साक्ष्य को दूसरे साथी मामले में पढ़ना और फिर से लिखना। क्वेश्चन नंबर 52, निम्नलिखित में से कौन सा कथन डे नोवा मुकदमा के लिए सही है? इसका आंसर है बी। क्वेश्चन नंबर 53, राज्य बार काउंसिल के सदस्यों की अधिकतम सीमा। 53 का सही है सी, 20। क्वेश्चन नंबर 54, विशिष्ट राहत अधिनियम 1963 में शामिल है। 54 का आंसर है D, 8 chapters and 44 sections, 8 अध्याय और 44 धारा। क्वेश्चन नंबर 55, आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013 को पारित करने वाली समिति की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? इसका आंसर सही है C, justice J S Verma. Question number 56, दंड प्रक्रिया संहिता की योजना के तहत असंज्ञेय अपराध है। इसका सही उत्तर है सी, सार्वजनिक और निजी दोनों गलतियां। क्वेश्चन नंबर 57, आर्टिकल 15(1) मात्र के आधार पर किसी पुरुष का महिला के साथ भेदभाव अनुच्छेद 15(1 का उल्लंघन होगा। 57 का सही उत्तर है ए, लिंग। 58 प्रवेश को व्यापक तौर पर वर्गीकृत किया जा सकता है। 58 का सही उत्तर है D, both A and B. 59 भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 66 निर्धारित करता है। 59 का सही उत्तर है ए, अधिनियम की भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 65 ए के अंतर्गत द्वितीय साक्ष्य प्राप्त होने के पूर्व नोटिस को दिया जाना चाहिए। Question number 60, maxim res ipsa loquitur का अर्थ है। इसका सही उत्तर है ए, वस्तु स्वयं बोलती है। 61, एक जनहित याचिका दायर करें, जाहिर तौर पर सार्वजनिक हित में, लेकिन असल में व्यक्तिगत या निजी हितों की सेवा के लिए इन शब्दों का अर्थ है। क्वेश्चन नंबर 61 का सही उत्तर है डी, जनहित होने की बात करते हुए लेकिन असल में निजी हितों की सुरक्षा की मांग करते हुए पीआईएल दायर करना। क्वेश्चन नंबर 62, तुच्छ जनहित याचिका दायर करने का परिणाम होता है। सही है डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 63, जेड अपने पागलपन के दौरान एक्स को मारने का प्रयत्न करता है। क्या जेड किसी अपराध का दोषी है? क्या यक्स को निजी प्रतिरक्षा का वही अधिकार है जो उसके पास होता है? यदि जेड स्वस्थ चित्त होता। 63 का सही उत्तर है ए, जेड ने आईपीसी की धारा 98 के अनुसार कोई अपराध नहीं किया है और यदि जेड पागल है तो यक्स को निजी बचाव का समान अधिकार है। 64, सीआरपीसी की धारा 109 के तहत संदिग्ध व्यक्ति के अच्छे व्यवहार के लिए सुरक्षा के रूप में बांड को अधिक से अधिक अवधि के लिए निष्पादित नहीं किया जा सकता। इसका सही उत्तर है सी, एक वर्ष। 65, सीआरपीसी 1973 की धारा 125 के तहत पत्नी को भरण पोषण के रूप में भुगतान की जाने वाली राशि 500 रुपये की अधिकतम सीमा को डैश डैश में हटा दिया गया। इसका सही उत्तर है सी, 2001। 65, WIPO शब्द का अर्थ है। तो इसका सही उत्तर है बी, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन। क्वेश्चन नंबर 67, रोजगार के दौरान बस दुर्घटना में एक रेल कर्मचारी की मौत हो गई। उसके परिवार के सदस्य डैश तहत मुकदमा का दावा कर सकते हैं। 67 का सही उत्तर है डी। 68, बॉलीवुड भारतीय फिल्म उद्योग में कास्टिंग काउच का एक उदाहरण है। तो 68 का सही उत्तर है बी, यौन उत्पीड़न। क्वेश्चन नंबर 69, मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी की धारा 2 के अनुसार मोटर कैब शब्द का अर्थ है कोई भी मोटर वाहन जिसका निर्माण किया गया हो या के लिए बनाया गया हो। इसमें सही उत्तर है B, 6 passengers including the driver. Question number 70, राष्ट्रीय उपभोक्ता संरक्षण आयोग बना हुआ है। तो 70 का सही उत्तर है बी, 5 मेंबर्स।
निम्नलिखित में किस तारीख को हिंदू विवाह अधिनियम 1955 लागू हुआ? इसका सही उत्तर है ए, 18 मई 1955। क्वेश्चन नंबर 72, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 की धारा 30 के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी संपत्ति आएगी? सभी है, इसलिए इसका सही उत्तर है D, all of the above, उपरोक्त सभी। 73 आदेश 4 नियम 1 के तहत न्यायालय में किस तरह वाद प्रस्तुत किया जा सकता है? इसका सही उत्तर है B, duplicate. Question number 74, आदेश 21 नियम 22 के तहत नोटिस देने में चूक। 74 का सही उत्तर है डी, निष्पादन को प्रभावित नहीं करेगी। 75 जहां किसी संबंधित व्यक्ति की आधिकारिक क्षमता के किए गए अधिनियम के लिए भारत संघ या राज्य के खिलाफ एक डिक्री पारित की जाती है, सीपीसी की धारा 82 के तहत किसी भी ऐसी डिक्री का निष्पादन जारी नहीं किया जाएगा जब तक कि यह डिक्री की अवधि के लिए असंतुष्ट न हो। 75 का सही उत्तर है A, 3 month from the date of decree. 76 कुछ मामलों में गिरफ्तारी और नजरबंदी के खिलाफ संरक्षण का उल्लेख भारतीय संविधान में निम्नलिखित में किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 22, option C. Question number 77, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 300 ए जो संपत्ति के अधिकार को किस संशोधन द्वारा संविधान में शामिल किया गया? इसका सही उत्तर है ए, 44वां संशोधन अधिनियम। 78 मुस्लिम पर्सनल लॉ शरीयत अनुप्रयोग अधिनियम 1937 के निम्नलिखित में किस धारा को मुस्लिम विवाह विघटन अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस की धारा 6 द्वारा भंग संशोधित किया गया है? इसमें रहेगा सही बी, सेक्शन 5। 79 यदि कोई पक्ष जिसने अभिवचन में संशोधन करने की अनुमति प्राप्त करने का आदेश प्राप्त किया हो, वह कितने दिनों के अंतर्गत उसमें संशोधन नहीं करता है तो उसे न्यायालय की अनुमति के बिना ऐसा करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। 79 का सही उत्तर है बी, 14 दिन। उन्नीस सौ सॉरी अधिवक्ताओं को कदाचार के लिए दंड अधिवक्ता अधिनियम 1961 की किस धारा द्वारा दिलाया धारा के तहत दिया गया है? इसका सही उत्तर है सी, 35। पेशेवर लापरवाही का आरोप लगाने वाले केसों में अक्सर चिकित्सा पेशेवरों के खिलाफ आईपीसी पेशेवर लापरवाही की किस धारा के तहत आरोप लगाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 81 का बी सही है, 304 ए। 82, 82 आधिकारिक कार्यों में ए के पक्ष में करने के लिए इनाम के तौर पर एक लोक सेवक बी को रिश्वत की पेशकश करता है, बी रिश्वत स्वीकार करता है। 82 का सही उत्तर है बी। ए ने आईपीसी की धारा 161 में परिभाषित अपराध का बढ़ावा दिया है। 83 सतत निषेधाज्ञा दिया जा सकता है। 83 का सही उत्तर है डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 84, आपराधिक प्रक्रिया संहिता 1973 के तहत बलात्कार पीड़िता द्वारा दी जा रही बलात्कार की जानकारी को कौन दर्ज करेगा? इसका सही उत्तर है डी, महिला पुलिस अधिकारी या कोई महिला अधिकारी। क्वेश्चन नंबर 85, आपराधिक प्रक्रिया संहिता 1973 के प्रावधान के तहत 83, 85 का सी सही है। सम्मन या तो पेश होने के लिए होते हैं या किसी दस्तावेज वस्तु को प्रस्तुत करने के लिए होते हैं। क्वेश्चन नंबर 86, प्रत्येक व्यक्ति जो संघ के अधीन सदस्य है या रक्षा सेवा में है या सिविल पद पर है डैश अवकाश के दौरान उस पद को धारण करता है। इसका सही उत्तर है बी, राष्ट्रपति। सार्वजनिक निजी भागीदारी परियोजना के लिए केंद्र सरकार द्वारा भूमि अधिग्रहण के मामले में एल ए आर आर अधिनियम द्वारा कितने प्रभावित परिवारों की सहमति अनिवार्य है? 87 का सही उत्तर है सी, 80%। 88 एक कंपनी जो एक घरेलू कंपनी नहीं है वह निम्नलिखित की दर से आयकर का भुगतान करेगी। 88 का सही उत्तर है सी, 40%। 89 एक कंपनी यह सुनिश्चित करना चाहती है कि कोई और उसके प्रतीक चिन्ह का उपयोग न कर सके। इसका सही उत्तर है बी, ट्रेडमार्क।
नाइन्टी, मध्यस्थ और सुलह अधिनियम की धारा मध्यस्थ कार्रवाई के प्रारंभ होने के समय से संबंधित है। इसका सही उत्तर है बी, सेक्शन 21। प्रश्न संख्या इक्यानवे, वार्षिक मूल्य से आयकर अधिनियम की धारा 24 के तहत कटौती की राशि है। इसका सही उत्तर है सी, वार्षिक मूल्य का तीन बटे दस। अगला प्रश्न 92, तार्किकता की जांच पूरी तरह से जांच नहीं है और इसकी रूपरेखा संविधान द्वारा उचित तरीके से इंगित की गई है। इसका सही उत्तर है ए, सब्जेक्टिव। 93, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 11 के प्रावधानों के तहत भारत की नागरिकता से संबंधित कानून बनाने की शक्ति डैश को दी गई है। इसका सही उत्तर है डी, पार्लियामेंट। अगला क्वेश्चन 94, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के प्रयोजन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सॉरी, असत्य है। 94 का आंसर है ए। यह माना जाता है कि जो व्यक्ति धर्म से मुस्लिम, संथाल, ईसाई, यहूदी या पारसी नहीं होता वह व्यक्ति हिंदू होता है। इसमें केवल पहला सही है, ए। 95 क्वेश्चन नंबर, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा डैश के तहत न्यायालय के बाहर विवाद के निपटारे का प्रावधान किया गया है। 95 का बी सही है। 89। 96, भारतीय साक्ष्य अधिनियम कब लागू हुआ? इसका सही उत्तर है डी, फर्स्ट सितंबर ऑफ 1872। 97 क्वेश्चन नंबर, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 315 के प्रावधानों के अनुसार, इसमें फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर है, इसमें सही उत्तर C, first and second. Question number 98, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा वर्गीकृत अनुमानों के कितने प्रकार हैं? इसका बी सही है, सम्मोहक अनुमान या विधिक अनुमान।
क्वेश्चन नंबर 99, मेनका गांधी बना भारत संघ के केस में महत्वपूर्ण निर्णय क्या है? सही उत्तर ए, सुनवाई का अधिकार, right to right of hearing. Last question 100, अधिवक्ता अधिनियम 1961 कब लागू हुआ? इसका ए सही है, 19 मई 1961।